Hello my dear students, welcome to Shinde's chemistry techniques. तो देखिए आज जिस आज के जो वीडियो में जिस टॉपिक की बात करने वाला वो है देखो chemistry में Score कैसे करें। अभी आपको सब बच्चे कैसे कि एग्ज़ाम आपका ट्वेल्थ का बोर्ड का एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया है, सीईटी के डेट नहीं आई, तो सब बिल्कुल ऐसे नर्वस हो गए हैं, शांत हो गए सब लोग, क्या करना है क्या नहीं कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कई लोगों को सोच रहा है अभी क्या करें हम, बोर्ड करें सीईटी करें, इसमें भी परेशान है सभी लोग। तो मैंने आपके छोटा सा तब तक मैंने चलो एक ऐसा वीडियो बना दूँ जिससे आप लोगों का जो है मेंटेलिटी स्ट्रांग हो जाए, जिससे आपको मार्क्स अच्छे मिल सके। तो यहाँ पे देखो chemistry में Score कैसे करें, उसके लिए मैं कुछ पॉइंट्स लेके आया आपके सामने। देखो पहले आपको क्या करना है, सेट गोल। आपको आपका गोल सेट कर लेना है कि मुझे C T two thousand twenty one निकालना है। लिखा है देखो ब्रैकेट में MHT-CET 2000, ये आपको गोल सेट करें कि मुझे सीईटी निकालनी है इस साल। ओके, फिर आपको याद रखना है कि अभी ऐसा क्या करें कि हमको मैक्सिमम मार्क्स मिले। तो उसके आपके पास फिजिक्स है, chemistry है, मैथ्स है, जनरली ये होता है, फिर किसी का बायो होगा। तो तीन मेन सब्जेक्ट होते हैं आपके इसमें सीईटी में, फिजिक्स, chemistry और मैथ्स। तो अब ये मैथ्स और फिजिक्स काफ़ी टफ जाता है, स्कोरिंग नहीं है। chemistry एक ऐसा है जो आपको Score करा के दे सकता है इसके अंदर। देखिए तो यहाँ पे हम लेंगे, देखो मिनिमम टाइम में आप मैक्सिमम Score कर सकते हैं chemistry में, लिखा है देखो ब्रैकेट में, मतलब कम टाइम में ज़्यादा Score कर सकते हैं आप, मिनिमम टाइम मैक्सिमम Score. ठीक है, इसमें से आप 50 में से 50 ला सकते हैं आप chemistry में। फिर देखो कैसे करना आपको, स्टडी कैसे करनी है, आप जरा यहां से पॉइंट आप ध्यान देंगे, स्टडी इन सीक्वेंस, मतलब आपको चैप्टर जो लिंक होते हैं वैसा करके देख लेना है कि आप जैसे अभी ऑर्गेनिक chemistry पढ़ रहे हैं तो उसके पहले आपका हाइब्रिडेशन आया तो हाइब्रिडेशन में ऑर्बिटल्स, तो आपका स्ट्रक्चर ऑफ एटम क्लियर होना चाहिए, उसके बाद में फिर आपको केमिकल बॉन्डिंग क्लियर होना चाहिए, फिर आपको चैप्टर आएगा। तो ऐसे लिंक में पढ़ने का, लिंक में पढ़ने से क्या होता है कि जल्दी समझ आता है आपको। कोई आर्टिकल समझ में क्यों नहीं आता है, क्योंकि उसका उसका कुछ पार्ट पहले हुआ रहता है, पहले वाले चैप्टर में रहता है, इसलिए उसको सीक्वेंस में जाना चाहिए। तो आपको ये याद रखना है कि study in sequence, chapter link होते हैं एक दूसरे के साथ। यहाँ लिख के रखा उसका मतलब सीक्वेंस का मतलब होता है चैप्टर लिंक। क्लियर हुआ अभी आपका ये सीक्वेंस का मतलब को मैं ड्राइंग कर देता हूँ बस, देखो बराबर है, ये देख लीजिए क्लियर। तो सीक्वेंस मतलब चैप्टर लिंक कैसे पढ़ना है, तो लिंक में जो आते हैं वो पढ़ते जाना पड़ेगा आपको। ऐसा नहीं कि एकदम बीच से कहीं भी पढ़ रहे थे chemistry समझ आया, ऐसा नहीं आता, आपको लिंक करके पढ़ना पड़ेगा। पहले बेसिक से क्लियर कर लीजिए, जो भी लगता है उस चैप्टर को चलिए देख लीजिए। उसके बाद फिर आपको क्या करना है, सेल्फ स्टडी नोट्स बनाने, मतलब हैंड रिटन नोट्स। आप खुद पढ़िए, आपके खुद के नोट्स निकालिए। आप क्या करते हैं, आप इधर से नोट्स लेते हैं या वहाँ से नोट्स कलेक्ट करते हैं, वो कोई काम के नहीं है, क्योंकि उसने बनाया वो उसका दिमाग था, उसने अपने हिसाब से बनाया। आपको स्टडी करना है, आपको खुद के नोट्स बनाने पड़ेंगे। और वो नोट्स था, अभी लिखने में टाइम लगता है मैं मानता हूँ, लेकिन आपके नोट्स आपके ही होंगे, मतलब अपने नोट्स अपने ही होंगे।
क्योंकि दूसरे ने के दिमाग से बनाए नोट्स क्या काम किया, उसने उस क्या सोच के बनाया, हमको क्या मालूम। हम अगर स्टडी करके अपने नोट्स खुद बनाएंगे वो बात अलग होती है, हमको मालूम है और हमको जल्दी समझ आता है हमने क्या लिखा हुआ है, है ना। बोलते हैं ना अपने तो अपने होते हैं, वैसा रहता था। नोट्स भी अपने ही होते हैं, दूसरे के नोट्स, दूसरे क्लास के नोट्स, यहाँ के नोट्स, वहाँ के नोट्स, जो भी होंगे आपके एक्स वाई जेड, वहाँ से आप कलेक्ट कर लेते हैं, बोलते मुझे नोट्स चाहिए, वो नोट्स, अ, उसने उसके दिमाग से बनाए हुए हैं ना, तो उसको काम के ज़्यादा है। हाँ ठीक है, नोट्स होते हैं पर्टिकुलर, लेकिन अगर आप वही नहीं कह रहा हूँ कि वो भी गलत है, वो भी सही है नोट्स, लेकिन अगर आप अपने हिसाब से बनाएंगे ठीक है तो अच्छा रहेगा। ओके, ये हो गया। फिर बाद में आपको क्या करना चाहिए, एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करना है, वो भी चैप्टर वाइज करना चाहिए। एक चैप्टर कंप्लीट हो गए, कंसेप्ट क्लियर हो गए, फिर बाद में उसके आपको एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करना ही चाहिए, तो आपको जल्दी समझ आएगा। देख लीजिए एमसीक्यूज मस्ट है, ये नहीं कि सिर्फ पढ़ाई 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 स्टडी करके बैठे, एमसीक्यूज पढ़ने, उसके क्वेश्चन भी सॉल्व कर करके निकालने हैं। फिर बाद में आपको क्या करना है, chemistry जो रहता है, जो भी chemistry is all about revision. Chemistry का आपको टाइम टू टाइम रिवीजन करना पड़ेगा। एक चैप्टर हो गया, दस दिन का पंद्रह गैप हो गया, फिर उस चैप्टर को रिवीजन में लाना पड़ेगा। फिर दूसरा चैप्टर हो गया, फिर गैप पड़ गया तो पहले के दोनों चैप्टर रिवीजन रखने पड़ेंगे। तीसरा चैप्टर हो गया तो पहले के दो चैप्टर, चौथा चैप्टर हो गया पहले के तीन चैप्टर, ऐसे आपको रिवीजन में रखना पड़ेगा। याद रखना नहीं तो chemistry भूल जाएंगे। तो chemistry is all about revision, आपको टाइम टू टाइम रिविजन करना है। इसको क्या करना है, टाइम टू टाइम। आपको देख लीजिए आप कितने दिन में याद रख सकते हैं, आपको याद रखते हो टाइम टू टाइम आपको इसका रिवीजन चाहिए, मतलब चाहिए, टाइम टू टाइम रिवीजन बोलते हैं इसको हम लोग, ठीक है ना। पंद्रह पंद्रह दिन के आपसे जितने होते हैं थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, स्टडी तो करना ही पड़ेगा। जब तक आप कंटिन्यू स्टडी नहीं करेंगे रिजल्ट नहीं आएगा। फिर आपको previous year question chapter wise करना है इसको भी आपको, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की उससे क्या होता है, आपको मालूम चलता है कि भाई किस लेवल में क्वेश्चन बना रहे हैं, किस लेवल बना रहे हैं। तो सेकेंड जब रिवीजन करेंगे ना, जब आप ये chemistry पूरा करेंगे, फिर जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, तो सेकेंड रिवीजन में आपको आइडिया आ जाता है कि मुझे इस लेवल में और डेप्थ में पढ़ना है। पहले बार पढ़, पहले तो पढ़ना पड़ेगा आपको, कुछ मालूम नहीं है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पहले देख के क्या करेंगे आप, तो पहले आपको अपना टेक्स्ट पूरा क्लियर करना पड़ेगा। जब वो टेक्स्ट पूरा क्लियर हो जाएगा उसके बाद आपको स्टडी, फिर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना है। तो उसके बाद सेकंड, ये आपका सेकंड मतलब जो आप रिवीजन में आपको काम करेगा ये बाद में, तो आपको कितने डेप्थ लेवल करना है ये बताएगा। ये डेप्थ इससे मालूम चलेगा आपको, डेप्थ, ठीक है ना। इसको आपको, अ, डेप्थ मालूम चलेगा कितने डेप्थ में हम उसको पढ़ रहे हैं। डीप में पढ़ना पड़ेगा इसको, डीप में स्टडी करने के लिए आपको, ठीक है। फिर गिव रेगुलर टेस्ट, हर चैप्टर वाइज टेस्ट देना चाहिए आपको। टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है, इससे आपको मालूम चलेगा चलता है कि आपके जो कंसेप्ट है वो कितने क्लियर हो गए। और एक आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, आपको टेक्स्ट बुक की रीडिंग मस्ट है, टेक्स्ट बुक रीडिंग करना है। अब इस साल के 2021 के तो रिड्यूस पोर्शन है, 25% रिड्यूस सिलेबस आने वाला है उन लोगों को, तो, तो कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है, 25% रिड्यूस पोर्शन है उन लोगों के लिए, ठीक है। ये अगर इन पॉइंट्स को फॉलो करेंगे आप, आप क्या करेंगे, इसमें से chemistry में 50 में से 50 आप 100% लाएंगे, मतलब लाएंगे अगर आपने इतना फॉलो कर लिया पूरा तो।
तो अभी आप, क्योंकि आप लोग कैसे अभी कि कोई फिक्स नहीं, तो आपको टारगेट पहले फिक्स कर चलना पड़ेगा। सेट कर लीजिए पहले गोल कि मुझे सीईटी क्लियर करना है, मतलब करना है। सीईटी क्लियर है तो बोर्ड का हो जाता है, बोर्ड का क्या रहता है, लिखने का रहता है। और अभी पैटर्न भी कुछ सिमिलर ही हो गया बोर्ड और इसका, कुछ ज़्यादा नहीं, ज़्यादा लिखने का काम नहीं, जैसे पहले बहुत बड़े क्वेश्चन आते थे, ऐसे क्वेश्चन नहीं है। छोटे छोटे chemistry में उतने बड़े क्वेश्चन नहीं रहते, और chemistry उतना इशू नहीं रहता है, chemistry के छोटे क्वेश्चन थे। और अभी आप देखेंगे यहाँ पे इसमें फिजिकल chemistry है, इनऑर्गेनिक chemistry, ऑर्गेनिक chemistry. अभी के टाइम में क्या होता है, सभी को बराबर वेटेज है, ऐसा नहीं कि इसमें से ज़्यादा आ जाएगा उसमें से ज़्यादा, ऐसा कुछ नहीं है। सब में बरा करीब करीब, मतलब नियर अबाउट बोल रहा हूँ कि आपका वेटेज बराबर ही रहता है। तो आप इसको स्टडी कीजिए अच्छे से, आपको आ जाएगा आपको, ठीक है ना बेटा। चलिए फिर अभी लग जाइए काम से, आज से ही इसको स्टडी करने में लग जाइए, आपका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। तो मैं देखा कि बच्चे बहुत ही ये हो गए हैं, परेशान हो गए, क्या करना है क्या नहीं। उसके लिए फिर मैंने बोला थोड़ा सोच समझ के मैंने ये बना दिया आप लोगों के लिए। तो कम से कम आपको मोटिवेट तो होंगे, इसके कारण स्टडी की तरफ लग जाएंगे बच्चे, क्योंकि देख रहा हूँ बहुत कम स्टूडेंट देख रहे हैं उसको, पढ़ने की तरफ बहुत कम ध्यान हो गया स्टूडेंट्स का, हट गया है। इसलिए आप लोगों को फटाफट सेट कर लीजिए, एग्जाम धड़म से आ जाएगा, डेट टाइम टेबल आ जाएगा, फिर आप परेशान हो जाएगा, एकदम से आ जाएगा, ठीक है, फिर आप परेशान हो जाओगे, बोले ये कैसा हो गया। उसके लिए स्टडी रखिए, रिवीजन करते रहिए ना आप। आपके अगर दूसरे सारे बातों को छोड़ दीजिए, कब क्या होगा, जब आएगा तब आएगा। आप ये सोचना है कि बोले कल ले लो एग्जाम, ऐसे आपको रेडी होनी चाहिए, आपको ऐसी तैयारी आपकी होनी चाहिए, आप रेडी रहिए इसके लिए, ठीक है बेटा। चलिए आप पढ़ते रहिए, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे, घर पे रहिए, सेफ रहिए, ओके बाय।